बीते शुक्रवार यानिकी 17 सितंबर को प्रधान मंसुरी नरेंदर मोदी के जन्द्बिन के मौकि पर देश में जम कर वैक्सिनेशन अभियान चलाया गया वैक्सिनेशन के सारे रिकॉर्ड धस्त हो गए शुक्रवार को वैक्सिन लाभारतियों के संख्या मिन्टों में बदलती नजर आई देश भर में वैक्सिन की संख्या दो करोड के पार चली गई करनाटक शीर्च पर नियूज एजनसी पीटी आई के मुताविक 17 सितंबर को वैक्सिन की डोस देने के मामले में टॉप पर करनाटक रहा करनाटक में शुक्रवार रात तक 26.9 दो लाग डोस दी गई हैं देश में टॉप पर करनाटक रहा करनाटक ने यूपी विहार को भी पीछे चोड़ दिया है विहार में शुक्रवार को 26.62 लाग डोस और यूपी में 24.86 लाग डोस दी गई हैं करनाटक के स्वासमंत्री के सुधाकर ने राज में वैक्सिनिशन के प्रियास की सरहना की है उन्होंने कहा कि एतिहासे क्रोना वाइरस वैक्सिन अभियान को लेकर मैं स्वास तकर्मियों और स्टाफ के अन लोगों का अभिवादन करता हूँ आसाम वा बंगाल के आंकड़े शुकरवार को पस्चिम बंगाल में 3,97,086 लोगों को वैक्सिन की डोस दी गई राज के 180 अधिकारे के मताबिख 4.88 करोड योग यला भरतियों को वैक्सिन दी गई है राज में 1.41 करोड ऐसे लोग हैं जिने वैक्सिन की दोनों खुराग दी गई हैं वहीं पियम मोदी के जन दिन के मौके पर आसाम में 7,9524 लोगों को वैक्सिन की डोस दी गई है दिल्ली, हर्याना वा अन राजियों के आंकड़े कोविन डैश्बूर्ट के मताबिक 17 सितंबर को हर्याना में 3,73,712 लोगों को वैक्सिन लगाए गई वहीं राजधाने दिल्ली में 1,52,913 लोगों को वैक्सिन की डोस दी गई गोवा में 16,419 लोगों को वैक्सिन लगाए गई हिमाचल प्रदेश में 62,585 जम्मू कश्मीर में 1,15,517 जाहरखंड में 96,313 केरल में 3,89,064 पंजाब में 2,2552 राजिस्थान में 13,18,344 मद्र प्रदेश में 26,19,887 और तमिल नाडू में 2,52,343 वैक्सिन दोस दी गई गई हैं क्रोना वाइरस और क्रोना वैक्सिन से जुड़ी हर अबडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें